नमस्कार दोस्तों, Garden Gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। धीरे धीरे नवंबर आने लगा है और ठंड भी बढ़ने लगा है। तो दोस्तों, ऐसे में बहुत बढ़िया करेंगे पौधे सब। तो लोटस देखिए, सीजन लास्ट पे है अभी और इसमें बर्ड और कलियाँ देखिए बना हुआ है, फूल भी खिला हुआ है। ये लाइट येलो कलर में है, बहुत सुंदर वैरायटी और पेटल काउंट भी दोस्तों ज़बरदस्त है। लोटस और वाटर लिली ये सीजन लास्ट में है, अभी ये डोरमांसी में जाएंगे दोस्तों। जैसे ही 20 डिग्री के नीचे टेम्परेचर आएगा तो ये सब और फ्लावरिंग नहीं करेंगे, तो बाकी फूल चमकेंगे। और ऐसा ही हाल है एडेनियम का। एडेनियम में देखिए अभी फूल आ रहा है, लेकिन ये भी डोरमांसी में जाएगा। तो गार्डन में हर तरह का पौधा रखना चाहिए। गुलाब जब चमकता है दोस्तों तो वाटर लिली और एडेनियम सब डाउन होते हैं, और ये जब चमकते हैं गुलाब डाउन हो जाता है। तो ऐसे सभी प्लांट रखना चाहिए दोस्तों। देखिए पर्पल कलर में बहुत सुंदर फूल, और इसमें पानी भी अभी मैं कम दे रहा हूँ और पत्ता भी ये गिराने लगेगा दोस्तों। अभी एडेनियम में fertilizer कम कर दीजिए, बंद मत कीजिए, लाइट डोज दीजिए अगर कलियां है तो। और अगर प्लांट में पत्ता बिल्कुल नहीं है तो और fertilizer भी मत दीजिए दोस्तों। देखिए लाल कलर में बहुत सुंदर फूल एज इसका सब आता है ब्लैक, और क्लस्टर में ये सब फूल आता है और पत्ता नहीं है पौधों में, देखिए फिर भी फूल ज़बरदस्त आ रहा है दोस्तों। आइए नेक्स्ट पौधे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा गुड़हल, और ये बहुत सुंदर फ्लावरिंग करेगा दोस्तों। अभी इसका मेन सीजन है, अभी से लेके ये मार्च अप्रैल तक बहुत ज़ोरदार फ्लावरिंग करेगा। तो गुलाब के बाद अगर कोई पौधा मुझे अच्छा लगता है दोस्तों तो वो है गुड़हल मंदार। इसका देखिए लाल कलर, और लाल कलर में दो वैरायटी में आपको दिखाया, ये दोनों ही बहुत बढ़िया रहते हैं, वेलवेटी लुक्स में आते हैं दोस्तों। देखिए सेंटर इसका वेलवेटी रहता है और प्योर रेड कलर में बहुत सुंदर फूल। ये जो देख रहे हैं ये पूना वैरायटी है, और पूना वैरायटी का खास बात है दोस्तों, रेगुलर इसमें फूल बनते हैं। आपका ताइवान और ऑस्ट्रेलियन वैरायटी के मुकाबले दोस्तों ये पूना वैरायटी सब बहुत अच्छा करते हैं और फूल भी आपका बहुत शेप में आता है। नेक्स्ट है हमारा देखिए गेंदा, ये फ्रेंच मैरीगोल्ड है और इसमें भी दोस्तों फूल आ रहा है। ये और भी बूसी होगा, लेकिन ग्राउंड में लगाने पर बहुत बूसी होता है दोस्तों, गमले में उतना हो नहीं पाता है। यहाँ पे देखिए कुछ कुछ गोबर का खाद और डीएपी डाल दिया हूँ ताकि इसका ग्रोथ बना रहे, और जो फूल दोस्तों फेड हो जाए उसको आपको हटाना है, और ये आगे दो तीन महीना चलेगा। यहाँ पे है बोगनविलिया। बोगनविलिया में देखिए अभी फूल आना शुरू हो गया है। इसके कंप्लीट केयर के ऊपर मैं एक वीडियो लाया था, वो अगर आप नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा। ये बहुत सुंदर कलर में आता है और देखिए यहाँ पे फूल सब खिलेगा ऐसा फूल। और ये सीजन की शुरुआत में है दोस्तों, अभी नवंबर से लेके जून तक बहुत बढ़िया फ्लावरिंग करेगा। तो बोगनविलिया भी मेरा फेवरेट में से एक है, क्योंकि इजी टू केयर है और बहुत सारा फूल देता है, लॉन्ग लास्टिंग वाला ब्लूम दोस्तों।
ये जो देख रहे हैं सामने वैरायटी दोस्तों, इसका नाम है थीमा। थीमा बहुत सुंदर फूल देता है और वेरीगेटेड लीव्स के लिए जाना जाता है। इसका पत्ता भी बहुत सुंदर लगता है जब फूल ना भी खिला हो इसमें दोस्तों। और ये अभी ग्रोथ टाइम में है, अभी इसमें आप fertilizer दे सकते हैं और इसके में क्या डालना चाहिए इसके ऊपर मैं प्रीवियस वीडियो में सब बता दिया हूँ दोस्तों, बोगनविलिया केयर के ऊपर। यह है पर्पल स्टार, बहुत सुंदर फूल और ये शुरुआत में है, अभी आगे बहुत बढ़िया करेगा दोस्तों। फूल इसमें इतना आता है पत्ता ढक जाता है आपका। और सबसे खास बात है दोस्तों, फूल लास्टिंग करता है आपका 25 से 30 दिन तक। तो पैसा वसूल plant है और इसमें कुछ कीड़ा भी ज़्यादा नहीं लगते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा गुलाब। गुलाब में देखिए ये जो सामने वैरायटी देख रहे हैं ये क्रेजा है। क्रेजा बहुत बड़ा फूल आता है और लास्टिंग वाला फूल है दोस्तों, लेकिन छोटे से पौधे में है तो इतना ही आया है। ये आपका मिनी फ्लोरा येलो है। मिनी फ्लोरा येलो देखिए आपका डीप येलो तो नहीं बोलूँगा, लाइट येलो है, लेकिन प्लास्टिक जैसा फूल आता है और पेटल इसका बहुत हार्ड रहता है दोस्तों। आइए नेक्स्ट पौधे की ओर चलते हैं। नेक्स्ट है हमारा हाई एंड मैजिक। इसमें देखिए बाई कलर फूल आता है और फूल आपको प्लास्टिक जैसा ही दिखेगा। ये एक अवार्ड विनिंग गुलाब का वैरायटी है दोस्तों, मुझे बहुत पसंद है और इसका कलर के लिए खास मुझे ये अच्छा लगता है दोस्तों। नेक्स्ट है हमारा जीनिया। जीनिया प्रोफ्यूजन देख सकते हैं एक साथ तीन चार कलर है और छोटा छोटा फूल, लेकिन क्वांटिटी बहुत ज़्यादा रहता है, इसीलिए देखने में बहुत सुंदर लगता है। इसका सीड डाल के आप नया plant बना सकते हैं और कटिंग से भी बना सकते हैं। देखिए प्योर रेड कलर में है। है ये फूल सब दोस्तों लॉन्ग लास्टिंग वाला रहता है और करीब 20 से 25 दिन तक चलता है, तो देखने में बहुत बढ़िया लगता है। गार्डन में ये सब कलर ऐड करते हैं आपके। और यहाँ पे है देखिए आपका कॉस्मोस। कॉस्मोस का येलो वैरायटी और ये फूलझड़ी की तरह हुआ है दोस्तों, देख सकते हैं बहुत सारा फूल है, येलो में मल्टीपेटल है और ये भी दोस्तों बहुत बढ़िया है और इजी टू केयर plant है। कॉस्मोस का ये अभी शुरुआत है दोस्तों, आगे बहुत बढ़िया करेगा। और इसका विंटर वैरायटी भी आता है जो कि अभी मिलेगा मार्केट में। बहुत ही सस्ता पौधा लेकिन बहुत ही सुंदर और बहुत ही प्यारा है दोस्तों। इसका पिंक और वाइट रेड ये सब मिलेगा, लेकिन ये वाला जो देख रहे हैं ऑल सीजन वाला है दोस्तों। यहाँ पे है आपका भिनका पेरीविंकल, इसका ब्लैक वैरायटी, इसको सदाबहार भी बोलते हैं और ये एक्चुअली पर्पल डीप पर्पल में रहता है और देखने में ब्लैक जैसा लगता है दोस्तों। ये बहुत ही रेयर वैरायटी है, एक पौधा ही बचा है मेरे पास, तो बहुत सारा पहले था दोस्तों, धीरे धीरे ख़त्म हो रहा है, तो इसे मैं कटिंग से या फिर सीड से और कुछ बनाऊंगा। और नेक्स्ट पौधा है हमारा वैलेंटाइन डे हिबिस्कस। ये भी बहुत बढ़िया वैरायटी है और साइज में दोस्तों आठ इंच नौ इंच तक आता है सीजन में। अभी देखिए इसमें मैं fertilizer और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का स्प्रे किया हूँ तो साइज और बढ़ेगा इसका, तो आगे इसका अपडेट भी मैं दूंगा आपको। यह है आपका मोरिया फेयरी गिफ्ट दोस्तों। ये सब ताइवान वैरायटी रहते हैं और कलर दोस्तों बहुत ज़बरदस्त और ये जो मैं बोला पूना वेराइटी, वो सब ज़्यादा फूल देंगे, लेकिन ये वाला एक एक खिलने पर भी आप देखते रह जाएँगे दोस्तों। यहाँ पे है मेटगॉड। मेटगॉड एक गुलाब का शानदार वेराइटी है लाल कलर में। इसमें भी अभी फूल आ रहा है दोस्तों, प्रूनिंग में कर दिया था, कुछ कुछ पौधों में अर्लियर प्रूनिंग कर दिया था तो इसमें फूल आ गया है। नेक्स्ट है हमारा सिंगल पेटल में कुछ कुछ एडेनियम दिखाऊंगा। ये देखिए ब्लैक स्वान है, इसका सेंटर थोड़ा रेडिश आता है और पेटल दोस्तों ब्लैक, तो देखने में बहुत बढ़िया है। ये भी प्लांट बहुत छोटा है। और एक देखिए ब्लैक वेराइटी, ये सिंगल पेटल सब दोस्तों ज़्यादा खिलते हैं और देखने में रोजी के मुकाबले कम लगते हैं, लेकिन इसका कलर देखिए यूनिक कलर सब बहुत बढ़िया लगते हैं। और ये आगे बहुत अच्छा करेंगे दोस्तों, फरवरी मार्च में ये बहुत सारा फूल देंगे आपको। सिंगल पेटल में और एक वैरायटी देखिए, ये वाला भी बहुत इम्प्रेस किया है मुझे। और ये बाई कलर फूल सब बहुत अच्छा लगते हैं। और एडेनियम अभी सीजन लास्ट में है तो अभी दोस्तों इसमें fertilizer धीरे धीरे करके मैं कम कर दूंगा। एडेनियम में अभी पानी भी कम दे रहा हूँ और बस गमले का ऊपरी हिस्सा थोड़ा मॉइस्ट रख रहा हूँ, क्योंकि फूल सब आए हैं तो फूल ख़राब हो जाएंगे दोस्तों। अगर पानी थोड़ा आप नहीं देंगे तो ये फूल सब मुरझा सकते हैं। और अभी जरबेरा बहुत अच्छा करेगा। जरबेरा में देखिए आपका फूल सब आने लगा है और जरबेरा के दोस्तों मुकाबले में कोई प्लांट नहीं रहता है, क्योंकि इसका देखिए फूल का साइज, शेप और कलर सब ज़बरदस्त रहता है। और ये स्टैंडर्ड जरबेरा सब बहुत अच्छा करते हैं दोस्तों। धीरे धीरे जरबेरा के केयर के ऊपर और भी वीडियो लाऊंगा। आप वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं दोस्तों और एक नए वीडियो में। नमस्कार।